नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi Patel space tech enterprises से हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आपका स्वागत है। आप लोगों का प्यार, भाइयों बहनों का और हमारी तरफ से सब लोगों का तहे दिल से आभार। मैं आज आपको डिफाइन करूंगा कि जैसे Barcode printer आप लेते हैं, लेबल प्रिंटर आप लेते हैं, तो लेबल प्रिंटर में लेबल कैसे डिज़ाइन होगा, या एक छोटा सा ब्रीफ मैं आपको दूंगा कि प्रिंटर भी कैसे आपको इंस्टॉल करना है। ये जो Barcode printer है, Barcode printer का यूजेज आपका सुपरमार्केट है, मेडिकल शॉप्स है, फैक्ट्री शॉप्स है, वेयर हाउसेज है, लॉजिस्टिक्स है, स्कूल, पब्लिक लाइब्रेरी है और लेबल निकालने के काम आता है। तो आ, हम लोग पहले देखते हैं कि जो लेबल्स है, जो स्टिकर है, तो स्टिकर कितने सारे साइजेस में आता है। तो वो स्टिकर जो है बहुत सारे साइजेस में आता है। जस्ट हमारी स्क्रीन में आप देख रहे हैं कि सैंपल लेबल है, बहुत सारे तरीके के लेबल्स हैं। ये जो है ना, ये जैसे अभी आप देख रहे हैं पचास पच्चीस, पचास पच्चीस आपका ये एम एम में है। पचास मीन्स आपका दो इंच, पच्चीस मीन्स एक इंच, मतलब दो इंच बाई एक इंच का आपका लेवल हो गया। पचास अड़तीस मतलब दो इंच बाई डेढ़ इंच का लेवल हो गया। तो ऐसे करके जो प्रिंटर आता है, प्रिंटर आपका चार इंच का आता है और इसमें छोटा से छोटा लेबल ले करके अप टू फोर इंच विड्थ और लेंथ में आठ इंच तक लेबल आप यूज़ कर सकते हैं। तो लेट्स सी, हम लोग देखते हैं कि प्रिंटर कैसे इंस्टॉल करना है। एक छोटा सा ब्रीफ इसका भी देख लेते हैं। ये हमने ओपन किया, ये ड्राइवर है, ड्राइवर विजार्ड आप चालू करेंगे, येलो कलर का आएगा। दोस्तों इसको आपको यस करके प्रिंटर आपका ऑन होना चाहिए, यूएसबी केबल लगी हुई होनी चाहिए और नेक्स्ट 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 ही करना है, तो फिर आपका प्रिंटर इंस्टॉल हो जाएगा। यूएसबी केबल लगी हुई होनी चाहिए, प्रिंटर आपका ऑन होना चाहिए। और हमारे पुराने वीडियो में, पिछले वीडियो में आपको TSC के जो भी एक दो प्रिंटर्स हैं, एंट्री लेवल प्रिंटर्स, उसका आपको वीडियो मिल जाएगा। तो वो वीडियो आप देख करके लेबल और रिबन कैसे इंसर्ट करना है वो आप कर सकते हैं। जैसे अभी हमने विजार्ड चलाया तो यहाँ पे नेक्स्ट करना है, ये यूएसबी आप प्रिंटर लगा देंगे तो सर्च कर लेगा अपने आप, और नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको फिनिश कर देना है। अभी मेनली हम लोग देखेंगे कि लेबल कैसे डिज़ाइन होगा। जैसे ये जो सारी साइजेज हैं, ये सारी साइजेज हैं, इसमें कुछ हैं और कुछ नहीं है, तो बहुत सारी साइजेज आती हैं। तो अभी हम लोग देखेंगे कि जैसे आपका ये अड़तीस पच्चीस है, मीन्स डेढ़ इंच बाई एक इंच का लेबल है या डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच का लेबल है, तो कैसे डिफाइन होगा। ये आपको दोस्तों वन अप में भी आता है, टू अप में भी आता है। वन अप मतलब साइड बाय साइड एक ही रो चलेगी। जैसे सपोज ये हम देखेंगे, ये अभी हमारा लेबल डेढ़ बाई डेढ़ का है। ये आपका जो स्टिकर आपको दिख रहा है ये डेढ़ बाई डेढ़ का दिख रहा है, मतलब डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच का लेबल है और ये वन अप वाला है। और side by side two up चलेगा तो आपका उससे क्या होता है, उससे आपका टाइम बचता है, टाइम आपका सेव होता है। जैसे आप वन अप में पचास लेबल निकालेंगे तो टू अप में आपका सौ लेबल निकल जाएगा उतने ही समय में। तो हम लोग देखते हैं कि लेबल कैसे डिफाइन होगा या लेबल कैसे डिजाइन होगा।
ये आपकी स्क्रीन रहेगी। सीडी में ही आपको बारटेंडर आएगा। जैसे मैं आपको यहाँ पे जैसे ड्राइवर विजार्ड आप चालू करेंगे, सेम ऐसे ही बारटेंडर आएगा। बारटेंडर भी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके वो कर दें। हमारे चैनल में आइए, आपका तहे दिल से स्वागत है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कुछ भी आपको दिक्कत आती है, कुछ भी आपको समस्या आती है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी टीम आपको जस्ट रिवर्ट करेगी। और कुछ हमारे पेड वीडियोज़ हैं, आपको अगर ज़्यादा तकलीफ़ आती है, इस वीडियो से आपका काम नहीं होता है तो हमारा जो पेड वीडियोज़ हैं, हमारी टीम को आप रिंग करेंगे तो हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। तो जस्ट हम लोग देखते हैं बारटेंडर आपका इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च आएगा, सर्च में आप बारटेंडर सर्च कर लेंगे। ये जैसे हमने बारटेंडर सर्च कर लिया, ये कुछ देर टाइम लेता है, ये आपका ओपन होगा। प्रिंटर हमने अभी लगा रखा है, प्रिंटर हमारा चालू है। तो मैं आपको दिखाऊंगा दो लेबल, तीन लेबल, चार लेबल कैसे आपको लेबल डिज़ाइन करना है और कैसे आपका लेबल डिफाइन होगा। मीन्स कि छोटा से छोटा लेबल है तो छोटा से छोटा लेबल का साइज़ कैसे बारटेंडर में हम लोग डिफाइन करेंगे और नॉर्मल प्रिंट अपन निकाल लेंगे। जैसे बेकरी है, बेकरी में भी ये काम आता है प्रिंटर्स, ऐसे आपका बहुत सारा यूज़ है। और हमारे चैनल में भी आपको बहुत सारी चीज़ें रिटेल से रिलेटेड मिल जाएंगी, बिलिंग से रिलेटेड मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें। जैसे ये आपको ये लेबल ओपन होगा, स्टार्ट ए न्यू लेबल में आपको क्लिक करना है। ये हमने स्टार्ट ए न्यू लेबल में क्लिक किया, ब्लैंक में आपको नेक्स्ट करना है। ये प्रिंटर आपका सेलेक्ट होगा, प्रिंटर आपको सेलेक्ट करने का भी जरूरत नहीं, अपने आप सेलेक्ट होगा। अब यहाँ पे आपको यूज़ प्री डिफाइंड स्टॉक में जाना है। यूज़ प्री डिफाइंड स्टॉक जाएंगे तो बहुत सारे साइजेस बारटेंडर में बहुत सारी साइजेस डिफाइन हैं, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और उससे क्या होगा, उससे आपका सेटिंग जो होगा एक्यूरेट सेटिंग मिलेगा। जैसे सपोज अभी हम लोग देखेंगे कि आपका अड़तीस पच्चीस, तो अड़तीस पच्चीस के लिए आपका जो लेबल साइज होगा वो डेढ़ इंच बाई एक इंच का लेबल होगा। तो डेढ़ इंच बाई एक इंच का लेबल कहाँ पे आपको मिलेगा, ये जस्ट हम डाउन एरो की से जा रहे हैं, ये एक आया, हमें अड़तीस पच्चीस चाहिए, तो मतलब डेढ़ इंच बाई एक इंच का चाहिए, तो ये 1.25 आया। ऐसे करके आप धीरे धीरे इजीली, बहुत इजी है, एक दो बार आपको शुरू में तकलीफ आएगी, बाकी धीरे धीरे सही हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये डेढ़ इंच बाई एक इंच का लेबल है, ये वन अप का है, तो ये साइड बाई साइड आपको वन अप ही दिख रहा है। अब टू अप है तो ये आपको ये टू अप मिल जाएगा, मतलब साइड बाई साइड आपके दो लेबल चलेंगे। ऐसे करके बहुत सारे साइजेस डिफाइन है। जैसे ये आपका अड़तीस पच्चीस हो गया, मीन्स डेढ़ इंच बाई एक इंच का लेबल हो गया। जैसे सपोज डेढ़ बाई डेढ़, अभी हमने जो लेबल लगा रखा है प्रिंटर में वो डेढ़ बाई डेढ़ का लगा रखा है, तो उसके नीचे चलते जाएंगे, ये आपका डेढ़ बाई डेढ़ का लेबल हो गया, स्क्वायर लेबल है। टू अप में जाएंगे तो ये टू अप में मिल जाएगा।
अभी जैसे सपोज आपका 50-50 है, मीन्स दो इंच बाई दो इंच का लेवल, तो यही आप डाउन एरो की चलते जाएंगे तो आपका दो इंच बाई, जैसे ये दो इंच आया, दो inch by zero point seven five zero, ऐसे ये दो इंच बाई एक इंच, मतलब पचास पच्चीस, जो आपको मैंने अभी बताया था, लेबल सैंपल दिखाया था, उसमें पचास पच्चीस, पचास पच्चीस मतलब दो इंच बाई एक इंच का लेबल है। टू अप चाहिए तो ये आपको टू अप, इससे क्या होगा, इससे आपको बहुत एक्यूरेट सेटिंग मिलती है। आप लोगों का कॉल आता रहता है हमारी टीम को, तो हम लोगों ने सोचा कि ये ये वीडियो आपको बनाते हैं जिससे आप यूट्यूब पे ही देख करके अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर लें। अभी हमारा हमने प्रिंटर में लेबल लगा रखा है डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच का, तो डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच जाएंगे, डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच ये वन अप, और यहाँ पे आपको दोस्तों कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको फिनिश कर देना है। अब फिनिश करने के बाद एक ये विंडो पॉपअप ओपन होगी और विंडो पॉपअप ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देखते हैं ए, ए मीन्स टेक्स्ट, ये टेक्स्ट में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है single line, multi multi line, तो सिंगल लाइन में हमने क्लिक किया और हमने यहाँ पे जस्ट क्लिक कर दिया। अब हमें जो भी लिखना रहेगा, जैसे हमें लिखना है स्पेस टेक, तो ये दोस्तों आपका एक तरह से वर्ड पैड हो गया। तो ये वर्ड पैड नहीं है, बारकोड की लैंग्वेज में, प्रिंटर की लैंग्वेज में हम लोग इसको बारटेंडर बोलते हैं। यहाँ से आप जो भी है, जैसे सपोज जो भी फॉन्ट है या जो भी उसके विड्थ है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपने देखा कि ये स्पेस टेक है। सपोज हमें इंटरप्राइजेस भी लिखना है तो ये आपको ए में जाना है, सिंगल लाइन, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमने लिख दिया इंटरप्राइजेस, सॉरी इंटरप्राइजेस। इसको आप ऊपर नीचे अप एरो की, डाउन एरो की इजीली कर सकते हैं। थोड़ा सा और इसको ऊपर ले लिया, ड्रैग करके कर सकते हैं, माउस से कर सकते हैं। सिंपल आपका ये वर्ड पैड है। जस्ट यहाँ पे क्लिक किया, वन टू थ्री पे, लाइनिंग पे, lining means barcode, just click किया। इसको भी आप छोटा बड़ा कैसे भी कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। ये हमारा लेबल बन गया। मैं आपको पहले प्रिंट दिखा देता हूँ। सपोज दो प्रिंट चाहिए, चार चाहिए, फोर चाहिए, तो ये फोर करके एंटर कर दिया। तो ये जो हमने प्रिंटर लगा रखा है ये आपके चार लेबल प्रिंट हो गए। तो ये आपका लेबल प्रिंट होके आ गया। तो ये आप देखिए space tech enterprises one two कितना क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है। और ये जो प्रिंटर है ये Barcode printer sticker printing के लिए ही बनाया गया है।
इसको दोस्तों आप मूव भी कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। सपोज़ हमें इसको रोटेट करना है, सेलेक्ट किया इसको, सेलेक्ट करने के बाद यहीं पे आपको अरेंज करके और अरेंज में आपको रोटेट का ऑप्शन मिलता है, रोटेट। तो ये रोटेट आप 90 डिग्री, 180 डिग्री, कितने भी डिग्री पे आप इसको कर सकते हैं। सपोज़ हमने रोटेट कर दिया तो ये आपका रोटेट हो गया, कंट्रोल जेड से ये हमने कर लिया। तो ऐसा है। और जो बहुत सारी लेबल्स के मैंने साइजेस बताए थे वो आप देख लीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप हमें पिंग करिएगा, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। और हमारे कुछ पेड वीडियोस भी हैं तो पेड वीडियोस भी आपको मिलेंगे, अगर कहीं आपको ज़्यादा दिक्कत आती है तो आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं। अब जैसे सपोज़ एक हमने लेबल है, हमारा ये स्टिकर है, हमने आईफा शर्ट का स्टिकर बनाया है, तो ये आपका डेढ़ इंच बाई दो इंच का लेबल मीन्स थर्टी एट फिफ्टी, डेढ़ इंच बाई दो इंच का लेबल है। अब डेढ़ इंच बाई दो इंच का मैंने पोर्ट्रेट और लैंडस्केप या 90 डिग्री में प्रिंट कर रखा है इसको। ये देखिए IIFA shirt, design number, pattern, size, MRP, ये मैन्युफैक्चर्ड बाई, तो ऐसा करके जो भी आपको छोटा बड़ा फॉन्ट कर सकते हैं, विड्थ, हाइट जो भी आपको करना है वो इजीली एक तरह से ये वर्ड पैड है, आप उसको कर सकते हैं। हमारे चैनल में आएँ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और हम लोग अपनी रेंज आपको बता देते हैं। Barcode Printers हैं, Barcode Printers आपका इंडस्ट्रियल भी हैं और हम लोग ऑल ओवर इंडिया में सप्लाई करते हैं। सेल्स कम सर्विस, सर्विस का काम हमारा ज़्यादा है, क्योंकि दोस्तों क्या है कि आपको प्रोडक्ट तो कहीं से भी मिल जाएगा, लेकिन सर्विस में हमारे पास बहुत सारा कॉल आता रहता है, इसलिए हम लोग आपको ये सपोर्ट दे रहे हैं। ये Barcode Printer है, TSC है, TVS है और भी कई सारी रेंज है। स्टेशनरी है इसकी, रिबन है, लेबल है, थर्मल प्रिंटर की स्टेशनरी है, ये आपका थर्मल प्रिंटर है, ये Barcode scanner है, टेबल टॉप Barcode scanner है, Cash drawer है, नोट काउंटिंग मशीन है। Billing Machine में हमारे पास बहुत सारी रेंज है, दो इंच में है, तीन इंच में है, TVS है, NGX है, बालाजी है, कई सारी कंपनियों का वेरिएंट है हमारे पास। ये TVS का आपका छोटा वाला मशीन है। टोकन डिस्प्ले है, टोकन डिस्पेंसर है, Cash drawer है, तो बहुत सारी चीज़ है। तो हमें आपका सहयोग चाहिए और हमें और आपको दोनों को कदम से कदम मिला करके आगे बढ़ना है, जिससे हम लोग दिन दूना रात चौगुना मेहनत करें और खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, मस्त रहिए, मस्ती में रहिए। दोस्तों जीवन एक बार मिला है, हम इसको खुल के एंजॉय करें और बहुत सारे लोगों का प्यार देते रहें तो हमें वापस मिलता रहेगा। धन्यवाद।